प्रकार्ष्रे सांग्षत ओ इुनाइटेट गोर्खा अलायंसेर प्राथिदेर हुमकी दिछे त्रिनुमूल ओतार सहजोगी दल। एमोनी ओभिजग तुले दार्जिलिंगेर सांग्षत राजु विस्तार नेत्रित्ते राज्जोपाल सीभी आनांद बोशेत दारोस्त होलो इुनाइटेट गोर्खा अलायंसेर प्रतिनिती दल। प्रतिनिये राज्जोपाल के एक्टी शारो क्लिपी ओ तुले दान एदिन दर्जिलिंगेर सांग्षत छाराव उपस्ती छिलेन दर्जिलिंगेर बिधायो निरच तमांग। जिम्बा सहो अन्नान्न राज्णुइतिक दलेर पतिनि दिदा बोईठके मुलोत आशन्न पंचायत निर्वाचन्नी आलोजना है भोट पूर्बे जेभाबे हिंशा ओमित्तुर घटोना घट्चे शेदिगे नजोर रेखे प्रत्तेक बुथे केंद्रियो बाहिनीर जोन्न राज्जो पालेर काशे आबेदन जनान शांक्षत राज्यू बिस्ता भोट पड़ोबोर्ती हिंशारूक ते भोट होए जावार पड़ आरोच्छोय सब्ता हो केंद्रियो बाहिनीके शेद्षप एलाकाते मतायन कोरे राखार आर्जी जनान पहारेर राज्णुईतिक दल गवर्नर साब से हम सब का मिलना हुआ जिसमें दारजीलिंग कालिंग कुंग हिल्स के गोर्खा एलाइन्स के करीब आठ पार्टियों के प्रतिनिति उनके साथ बैठना हुआ हमारा गवर्नर साब के साथ मिलने का मुख्या विशे पंचाय चुनाओं को ले करके था हम सब ज जिस तरह से सिलिगुडी में पार्टी ओफिस बीजेपी पार्टी ओफिस को जलाये गया और आज जिस तरह से पहाड के अंदर में वातावर्न को दूशित करने का काम टीमसी और उनकी सयोगी द्वारा हो रहा है इतना ही नहीं खुले आम जो है सांसत को धमकी दिया जा रह है हमारे जो एलाइंस पार्टी के जो केंडिडेट है उनको धमकाया जा रहा है उनको पैसे का लालच दिया जा रहा है जो पैसा ब्रस्टचार से उनके पास है और नोमिनेशन जो है वापस करने के लिए जिस तरह की प्रिशर उनके उपर बनाया और आज जो है जिस तरह से खुले आम पब्लिक को धमकाया जा रहा है कि अगर आप भोट देने जाओगे तो सड़क का पैसा आपको देना पड़ेगा अगर आप भोट देने जाओगे इसका खाम्याजा आपको चुगाना पड़ेगा इसका मतलब आप पश्रिम बंगाल में लोकतंत्र बचाई नहीं है यानि जनता घर से निकल करके भोट कर नहीं सकती ऐसी इस्तिती टीमसी ने बनाई है इन सब विशयों के उपर में बहुत देर तक उनके साथ चर्चा हुई और हमने एक प्रमुक मांग जो है गवरनर साब के साथ रखी है कि इस पंचाय चुनाओं के अंदर में सभी भूतो में Central Force Deployment होना चाहिए और उसके अलावा जो एक और विशय जो सबसे महतपूर्ण विशय था हमने उनसे ये निवेदन किया है कि जो Central Force Deployment होगा वो चुनाओं होने के 6 सबता तक वहीं पे रहे क्योंकि जो हिंसा होती है 2021 में भी हमने देखा चुनाओं होने के बाद जहांजा TMC हार्ती है वहां जो है ज़्यादा वायलेंस होता है और इस बार पहाड में TMC और उनके एलाइन्स उनका पूरी तरह खात्मा और साफ होना तय है तो हमें यह एक डर और भय है हम जनता को शुरक्षित वातावरन और शुरक्षा देना चाहते हैं हम चाहते हैं फ्री एंड फेर एलेक्शन हो जिससे जनता घर से निकल करके अपना मत का उपयोग करे और सही उमिद्वार का चुनाओं हो जिससे गाउं गाउं में विकास कर देखिए डियेम को कई बार लिख लिए एसपी को बहुत सारी चिठियां लिखी जो हमने यह देखा मैसूस किया है They gave me a representation and also had a reasonably detailed discussion on the issues which I want to raise. The request is mainly to ensure that the election can be held in an atmosphere of peace. They would like to have the sufficient forces, particularly central forces, to be deployed not only during election but also after election because they expect first of all violence to increase after the force. They narrated instances of intimidation, threat and also attempted violence on the candidates and the party members. They said some of the members of the party or the groups which wanted to file nominations could not do so because they were physically intimidated and prevented by the goons. They also made me hear a voice clip in which one of the local leaders is threatening others. One, you withdraw your nomination if you want your life to be secure. Number two, keep off campaigning in my territory. That was the voice clip which I heard from them. Now, the issue is this. The Honorable High Court has come up with an order, the implementation of which will ensure that there is free and fair election in the state. The court is very specific that there should not be any tampering with the human rights. The court also expressed its dispressure in their own words of the preparedness of the election here and also gave it. The court is very specific that there has been outside. The debate is better except for thestan.